सवाल क्योंकि मैं promote 23 साल ओगे जलनजम में मैंने यह सवाल अडवानी जी से भी पूछा राजना जी से भी पूछा गटकरी जी मुझशा और यह आप से भी कई बार पूच छी को आउगा हूं और बार बार पोलराइस फैक्टर क्यों है कि ये बच्चे कॉंग्रेस पार्टी आग से खेलती है हर चुनाओं में जी जब आग से खेलती है और जब जलने लगती है तो फिर बोलती है पोलराइजेशन हो गया आप मैंने क्या कहा आप बताएए अकलेश जिन्ना को लेके आया था कि नहीं आया था हर चुनाओं में लाने वाला कौन है आपने अपने पैरावान फाइव और सिक्स में लिखा नहीं लिखा स्पेशल ट्रीटमेंट टू माइनॉरिटी इस इस इकीस करने का काम कर रहे हैं तो जब आप इस तरीके की डिविजिव फोर्सिस का जो आपका अग्रेजों से आपने जो मंतर सीखा डिवाइड और रूल डिविजिव पॉलिटिक्स वो आप हर इलेक्शन में करते हो और आप माइनॉरिटी वोट को सीख करने का प्रयास करते हो तो अग्रे मंतरी अमिर्शा कर रहे हैं और राजना जी ने तो यह बोला पियो के खुद बखुद भारत में शामिल हो जाएगा तो मतलब अगली सरकार का एजेंडा यही है क्या ऐसा जो एजेंडा हुआ हुआ हमने मैनिफेस्टों में लिख दिया है जी लेकिन जो वहां के हा जाए तो बात अलग है हम लोगों ने को लोगों नोग्या उसको एकसप्रेस किया है लेकिन हां भारतिये जनन्ता पार्यटी के बार में पार्लेमिंट के अंदर फ्या हिदो तक भारत का हमारा हक है और हम वहां तक की बात करते हैं लेकिन बीजेपी अन्रिकॉर्ड काई बार बोल चुके है कि पीओक को हम अपना हिस्सा मानते हैं लेकिन फारुक अबदुल्ला और मणीशंकर एयर को बहुत तकलीफ है वो कहते हैं कि पाकिस्तान की इज़त करनी चाहिए उनके पास प्रमानु बम है ऐसा है इसी लिए लोगों ने आपको घर बैठा दिया ना क्योंकि आप भारत की रक्षा नहीं कर सके आप भारत की बातों को ठिक धंक से रखनी सके आप उनके साथ कॉंप्रमाइज करते रहे औ राज मोदी जी की राज में घर में घुष करके पाकिस्तान को सिखाने की आदत हमें बर लगी है और भारत की जनता ने इसको इस पर अपनी मोहर लगाई तो इसी लिए आपको घर बठा दिया ना प्रदान मंतरी मोदी जी ने तो कहा है ना आखे उपर उठा के बात करेंग फच्तान की एक बात पर हला कि केजरिवाल ने उनको कांट्रडिट करा बार्तिय जंदा पार्टी ने इस देश के लोगों में कूट कूट करके भरा हुआ है और इसलिए और भार्तिय जंदा पार्टी ने राश्त्रवात को आगे बढ़ाया है केजरीबाल ने आजकल देश का Mind स्पेस और बीज़यपी का भी Mind स्पेस काफी ले रख हा है आम आदमी पारटी की एक राज़य सबा सांसद है हम बीज़य पी ने नहीं ले रखा है वो जिनका नाम आप लेने वाले हैं उन्होंने ले ले रखा है जी, राजे सवा सांसद हैं, स्वाती मालीवाल, आप खुद राजे सवा सांसद हैं, अर्विंद केज़िवाल और उनके पी-ए पर मार्पीट के गंभी रारोप लगे हैं, आम आदनी पार्टी से जब सवाल पूछे गए तो उनने बोला ये सब कुछ बीजेपी करवा रही ह मैं एक ही सवाल पूछना चाहता हूँ, जिस दिन लखनओ में आप से ये प्रशन पूछा गया, तो आप चुपके चुपके भाएं और दाएं क्यों खिसका रहे थे, एक वार अखिलेश को दिया, एक वार संजे सिंग को दिया, आप चुप क्यों थे, वह विज्जूल नि उनकी पोल तो कभी न कभी खुलती है, क्या आपको लगता है कि ये विशे चुनावी फैक्टर भी बनेगा, कौन सा, ये आहम मादमी पार्टी के चरितर को बताता है, तो जब क्यारेक्टर को बताता है, तो निश्यत रूप से वो चुनाव में भी लोग उसको देखते ही ह करते हैं कि वो हर चीज का ब्लिम भरती जनता पार्टी पर डाल देते हैं, अब वो ये भी कह रहे हैं कि अगर इंडिया आलाइस की सरकार आ गई तो उनको जेल नहीं जाना पड़ेगा, ये सब वोट अपने तरफ खीचने के लिए अपने इज़त आबरू को दाव में लग पडली को वो कह रहे हैं कि देखिए, तो अब ये 21 वी सिताब्दी की जनता ये इमोशनल नहीं होने वाली है, लेकिन वो कहते हैं कि अगर आपको लगता है क्योंकि कोट ने उनको इंटरिम बेल दी है, क्या आपको लगता है स्पेशल ट्रीट्मेंट है ही? दिश्चित दिया है, तो दिया है, तो दिया है, पर एक सवाल मुझे समझ में नहीं आया, कि वो किस बहाब पे कह रहे हैं कि अगर चार्ज उनको इंडिया लाएं जीत गया तो ने जेल नहीं जाना, फिर उनको उनको बेल मिल जाएगी, यानि क्यों क्यों कि वो किसी सरकार से को उटके जज्मिन को रिस्पेक्ट करती है, नटाजी मेरा अगला सवाल है कि एडी सीवेया पर तो आप पे बहुत सारे सवाल जवाब हुएं, लेकिन एवियम को लेकर भी सवाल बार बार उठाए जा रहे हैं, विपक्ष कहता है कि हर एजेंसी का दुरुप प्योग करके विपक्ष को समाप्त करना चाहते हैं, और आप दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी के राष्टे देक्ष हैं, और आरोप आपकी पार्टी पे लगा जाता है कि आप लोकतंतरी समाप्त करना चाहते हैं, आप बुरे कर्म करो और दोश किसी और पर जड़ो, आप बताएए एडी ने जितने भी चार्जेस पुलिटिकल लीडर्स पर लगाए हैं एक भी चार्ज में किसी भी पुलिटिकल लीडर को कोट से कोई रियायत मिली क्या किया किसी चार्ज को किसी कोट ने कहा कि ये गलत चार्ज है किसी को भी उन्होंने कोई रियायत दी हो और कहा हो कि नहीं है जो चार्ज फ्रेम है ये गलत है तो इसलिए एडीप की क्रेडिबिलिटी पर ये प्रशन खड़ा करना ये नेरेटिव क्रियेट करना ये विपक्स का काम है बुरे करम करो और फिर छुपाने के लिए दूसरों पर दोश गड़ो ये इनका स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रिंसिपल है प्राक्टिस है प्रसीजर है अब रही बात इवियम की जीत जाओ तो तुम पहलवान हार जाओ तो इवियम दोशी ये क्या तरीका है हमारे हाँ कहावत हिंदी में नाचना आवे आंगन तेड़ नाचना आना आए तो बोलो आंगन तेड़ आए और अंग्रेजी में कहते हैं बैड क्राफ्समन ब्रेम सिस टूल्स पिछली एक महीने में इन लास्ट थर्टी डेस सुप्रीम कोट के दो फैसले आए हैं जिसमें विपक्ष को मू की खानी पड़ी है लेकिन इसके बावजूद विपक्ष मानने को तैयार नहीं है ऐसा है ये मू की खाने के बावजूद भी इनका पुलिटिकल एजेंडा है कि मोदी जी की क्रेडिबिलिटी पर प्रश्चिन कैसे खड़ा किया जी ये इनका राजनितिक एजेंडा है क्यों क्योंकि उनकी क्रेडिबिलिटी उनकी तपस्या उनका कारे करने का तरीका उसको भारत की जनता ने दिल से अपने साथ आत्म साथ किया है और उसी ताकत पर दुनिया भर मे देश भर में फिर एक वार मोधी सरकार ये नारा गूंज रहा है नतीजों के बाद अगर कुछ कमी रही तो बतौर बीजेपी रास्ट्रे अध्यक्षाब का प्लान बी क्या है अप प्लान बी की जुरुत नहीं है एक तरफा लोगों ने मोधी जी को आशिरवाद देने का मन बना ली बीजेपी का नंबर क्या होगा? चार सो पार बीजेपी टू थ्री सेवनटी प्लस अभी भी? जी चलिए क्या आपको लगता है क्योंकि आप अपका थ्री सेवनटी कह रहे हैं तो दूसरी तरफ से उद्धव ठाकरे तो आप लोगों को शपत भ्रेंड में बोलाने की बात कर रहे हैं कि मैं प्रधान मंत्री मोदी और अमिश्या को शपत भ्रेंड का भी से नियोता देता हूं मैं तो मोदी को पूर प्रधान मंत्री बोलूँगा अब मैं वहारे पार्ट्र रहे हैं मैं अच्छा नहीं लगता लगा लेकिन यह असीन सपंपनी ओ और राहुल गांदी जो है वह खटाखट गरीवी को शमाप्त करने की बात कर रहा है पहले गरीबी का गर समझ ले क्या है तब गरीबी समाथ तो आपको क्यों लगता है राउल गादी को समझते हैं नहीं है मैं इसलिए लगता है क्योंकि उनको कोई चीज़ डेप्ट से समझने की आदत नहीं है आपने एक उनका नया नाम करन भी कर दिया वो पर्ची वाले नेता है आप इने सदन में बोला था उसके बाद से पूरी बीजबी बोलने लग गई है तो सचाई बोली ना मैंने पर्ची वाले नेता है को किस ने कॉंट्रडिक्ट किया आप बताईए वो मुस्लिम लीग का तो है तो और उनको यह पर्चिया कौन दे रहा है कौन से इजेंडा उठाकर के ला रहे है और पहले अपने पिता जी को बोलो कि उनकी अकल नहीं थी हमको अकल जादा आ गई है जिन्होंने कहा कि ओबी सी के बारे में जिन्होंने वक्त वे दिया था रिजर्वेशन के बार में प्रेशन किया जी अब इसे मीडिया उनको क्या प्रोजेक्शन दे सकती है लेकिन बात बरिस पश्ट है कि आप यूशी यू केनोट इंप्रूव संबडी स कंटेंट मैं आप से बात्चित कर रहा हूं एक भी बात मैंने कोई ख्याल में बोली है क्या मैंने तक्ष्यों पर बोला है ने वो अपंने कहा कई वो इंट्रीयू नहीं नहीं देते है तो यह लेवल प्लेइंग कहा है पना है आपके राज्ये पर आता हूं हिमाचल प्रदेश में वहाँ पर चार लोग सभा सीटे हैं आपको तो पुरा देशी है लेकिन क्योंकि आपका ग्रे प्रदेश है और इस बार छे विधान सभा सीटों का भी चुराव है और अमेच शाजी ने कहा कि इस बार आपके पास एक आपके विरोध में वोट डाल देते हैं कभी कॉंग्रेस ने इसका अनैलिसिस किया कि मुख्यमंतरी कर क्या रहे हैं